गुड मॉर्निंग प्यारे स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो प्यारे स्टूडेंट, आज मैं आपके लिए इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट का उपयोगिता नामक चैप्टर लेकर आ चुका हूँ। तो मैं आज आपको उपयोगिता का अर्थ एवं उपयोगिता के प्रकार बताऊँगा। तो वीडियो फुल वॉच करना, तभी पता लगेगा कि आप ध्यान से वीडियो देखना। तो उपयोगिता का अर्थ, मीनिंग ऑफ यूटिलिटी। उपयोगिता को हम यूटिलिटी भी बोलते हैं, यूटिलिटी, यूटिलिटी भी बोलते हैं। तो ये हमारा उपयोगिता हो गया। किसी वस्तु की वह विशेषता जो आवश्यकताओं को संतुष्ट करे उपयोगिता कहलाती है। किसी वस्तु की वह शक्ति जो मानवीय आवश्यकताओं को पूरा करे उपयोगिता कहलाती है। तो दोस्तों उपयोगिता का अर्थ आपको पता चल गया। तो क्या होता है उपयोगिता, चलो दोबारा पढ़ के बताता हूँ। उपयोगिता का अर्थ, किसी वस्तु की वह विशेषता जो आवश्यकताओं को संतुष्ट करे किस उपयोगिता कहलाती है। किसी वस्तु की वह शक्ति जो मानवीय मानवीय आवश्यकताओं को पूरा करे उपयोगिता कहलाती है। तो उपयोगिता के प्रकार दो प्रकार की होती है उपयोगिता, कुल उपयोगिता, सीमांत उपयोगिता। इसको टोटल यूटिलिटी भी बोलते हैं, टोटल यूटिलिटी, total utility, short में इसको टी यू, टी यू लिखते हैं। तो ये क्या आ गया हमारा कुल उपयोगिता। तो कुल उपयोगिता क्या है? वस्तु की सभी इकाइयों के उपभोग से जो उपयोगिता प्राप्त होती है कुल उपयोगिता कहलाती है। तो नाइस स्टूडेंट, चलो अब हम देखते हैं सीमांत उपयोगिता। इसको मार्जिनल, मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं। शॉर्ट में इसको लिखते हैं हम एम यू, इसको लिखा टी यू, इसको एम यू। तो ये किसी वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई के प्रयोग से जो उपयोगिता प्राप्त होती है सीमांत उपयोगिता कहलाती है। मार्जिनल, इसको लिखेंगे हम marginal utility, marginal utility, short में इसको हम एम यू भी लिखते हैं। तो ये इसके प्रकार हो गए। तो ठीक है स्टूडेंट, उपयोगिता का अर्थ एवं प्रकार। तो दोस्तों मेरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट कर देना, आपके कमेंट का हमको इंतजार रहेगा।